नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के इस दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सके। आज दिनांक है 21 अप्रैल सन 2024, विक्रम संवत 2081 चल रहा है। चैत्र मास है, शुक्ल पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि त्रयोदशी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र शाम पाँच बज के आठ बजे आठ मिनट तक है। आगे हस्त नक्षत्र है। योग व्याघात है और योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण कौलव है दोपहर 12 बजे तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पाँच बज के छप्पन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के चौवन मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट से शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दिन में ग्यारह बज के उनसठ मिनट से दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है शाम पाँच बज के दस मिनट और शाम छह बज के दो मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये कि पश्चिम दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आप पश्चिम दिशा की यात्रा कर रहे हैं, तो एक छोटा सा परिहार करें। परिहार इस प्रकार होगा कि पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर पश्चिम दिशा की यात्रा करें, तो यात्रा बहुत सुंदर रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ बजे से लेकर दिन में बारह बज के बीस मिनट तक, फिर दोपहर बाद दो बज के दस मिनट से तीन बज के चालीस मिनट तक, फिर शाम सात से नौ बजे के बीच। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा बुध की राशि कन्या से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को सोच समझकर ही आज कोई निर्णय लेने चाहिए। वहीं वृष राशि वाले सूझबूझ से सुलझा लेंगे घर के विवाद, तो वहीं मिथुन राशि वालों को कोई अपना ही व्यक्ति दुख पहुंचा सकता है। कर्क राशि वाले रहेंगे प्रबल लाभ की स्थिति में, तो सिंह राशि वाले अपनी मेहनत का फल आते हुए देखेंगे। वहीं कन्या राशि वालों की कोई समस्या आज सुलझ जाएगी। तो तुला राशि वाले करियर में बढ़ेंगे आगे और वृश्चिक राशि वाले पाएंगे आज अपने साथियों का समर्थन। तो धनु राशि वाले भाग्योदय से होंगे प्रसन्न। मकर राशि वालों को स्वास्थ्य लाभ होगा, तो कुंभ राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन की समस्याओं से होंगे परेशान। वहीं मीन राशि वाले आज अपने विवादों को सुलझा लेंगे।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हमारे शास्त्र कहते हैं शठे शाठ्यम समाचरित, यानी दुष्ट के साथ दुष्टता का व्यवहार ही करना चाहिए। इस पर शास्त्र का उचित तर्क भी है कि दुष्ट समझाने से अपनी दुष्टता का त्याग कभी नहीं करता, वो अपने स्वभाव अनुसार आचरण कर सभी को कष्ट ही देगा, क्योंकि न दुर्जने साधु दशामुपेति बहु प्रकारेऽपि शिक्षमाणे आमूल सिक्त पैसा घृतेन न निम्ब वृक्षो मधुरत्वमेति। इसका अर्थ ये है कि जैसे नीम के वृक्ष के जड़ को दूध से घी से सींचने पर भी उसमें मधुरता उत्पन्न नहीं हो सकती, वैसे ही दुर्जन को अनेक प्रकार के उपदेश देने पर भी उसमें सज्जनता नहीं आ सकती। इसलिए दुर्जनों से अपेक्षा भी मत रखिए और उनके प्रति विशेष सावधान भी रहिए, तभी जीवन में किसी गंभीर हानि से आप बचे रहेंगे। तो ये था आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान आपको देते हैं और जिन्हें करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए आप सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी प्रयास करें कि बिल्व वृक्ष के पौधे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लगाएं। साथ ही आज सीताराम जी के मंदिर जाएं, यथाशक्ति श्री जानकी वल्लभाय स्वाहा, श्री जानकी वल्लभाय स्वाहा इस मंत्र का अधिकाधिक संख्या में जप करें। रात्रि में गुड़ का दान करें तो आने वाला जो वर्ष है आपका बहुत ही सुंदर योगकारक बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही आर्थिक समस्याओं से मुक्ति के लिए और बेरोजगारी की समस्या से निजात पाने के लिए आज के दिन आप भगवान सूर्य की विशिष्ट आराधना कर सकते हैं। इसके लिए आप सूर्य भगवान को गुड़, कुमकुम, लाल पुष्प और केसर मिले जल से अर्घ दें। सूर्य यंत्र के सामने पहले एक लाल वस्त्र पे गेहूं की ढेरी लगाएं, उसके ऊपर सूर्य यंत्र रख के उसका पंचोपचार से पूजन करें। अपनी समस्या कहें, आर्थिक सफलता, नौकरी, व्यापार इत्यादि का आशीर्वाद मांगे और इस विशिष्ट मंत्र को कम से कम पंद्रह मिनट जाप, अधिक जितनी आप कर सकते हैं, नित्य जप करना शुरू कर दें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य है श्रीम, ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य है श्रीम। दर्शकों, तीन चार माह बीतेंगे और आप अपने अंदर एक विशिष्ट ऊर्जा, एक शक्ति का संचार अनुभव करेंगे। भगवान भास्कर आदित्य नारायण की कृपा आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर देगी। रोजगार निश्चित रूप से आपको अच्छा मिलने लगेगा। ऐसे ही आज के शुभ दिन आप हनुमान जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। जिसके लिए आप अगर असीम कृपा प्राप्ति करनी है तो उसके लिए एक बहुत छोटा सा काम करना आपको करना सिर्फ यह है कि दोपहर बारह बज के चौबीस मिनट से एक बज के उनतीस मिनट के बीच सत्ताईस पीपल के पत्तों पर सीताराम लिखें लाल चंदन से, यानी लाल चंदन को घिसें, उसकी शाही बनाएं, उससे सीताराम लिखें, हनुमान जी के शीश पर उन पत्तों को अर्पित कर दें। या फिर एक माला बनाएं जो कि मौली यानी कलावे के धागे से बनेगी और वो उन्हें पहना दे। साथ में एक मीठा पान, एक लड्डू, दो लौंग, एक जायफल, एक अनार, दो केले और कुछ दक्षिणा भी हनुमान जी को अर्पित कर दें।
इसके बाद आप एक कोरा दीपक लें, यानी जो अनयूज्ड होगा, जिसको हमने अब तक काम में नहीं लिया, और तिल के तेल में मौली की बनाई हुई बत्ती लगाकर उसे प्रज्वलित करें। उस दीपक में कुछ दाने काले उड़द के, काले तिल के, चावल और गेहूं के डाल दें। इस दीपक को गेहूं की ढेरी पर रखें और इसके बाद में 27 पाठ बजरंग बाण का अगर आप करते हैं आज और अपनी मनोकामना भगवान हनुमान जी को बोलते हैं और उसके बाद में 11 माला इस विशिष्ट मंत्र की कर लीजिए। मंत्र इस प्रकार है, इसको बहुत विशेष मंत्र है, ध्यान से समझिएगा। मंत्र है ओम नमो हनुमते श्री रामचंद्राय नमः। ओम नमो हनुमते श्री रामचंद्राय नमः। छोटा सा पूजन है, एक घंटे का समय लगेगा आपको, लेकिन अगर आपने ये पूजन कर लिया तो इससे आपके सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु ये ग्रह ठीक होंगे। साथ साथ आपके जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याओं में आपको निजात मिलने लगेगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, मनोकामनाएं आपकी पूरी कर रहे हैं। बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक मनु अग्रवाल जी की। 2 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी का जन्म है, दिन में ग्यारह बज के पचपन मिनट, अजमेर। संतान कब होगी, इनका प्रश्न है। देखिए मनु जी, लग्न में शत्रु क्षेत्र के शनि की उपस्थिति है और पंचमेश गुरु अस्त है। ये बहुत बड़ा कारण होता है संतान प्राप्ति में विलंब का। उस पर भी सूर्य की सीधी दृष्टि आपके संतान भाव यानी फिफ्थ हाउस पे है। हालांकि गुरु नीच है लेकिन वक्री भी है साथ में, तो ऐसी स्थिति में एक संतान निश्चित रूप से हुआ करती है आपको। तो ये योग आपके है, आपके संतान प्राप्ति का जो योग है वो बन रहा है अक्टूबर 2024 से मार्च 2025 के बीच। किसी प्रकार की समस्या ना आए और सब कुछ बिल्कुल अनुकूलता से, सहजता से हो, इसके लिए आप एक मूंगा, एक पुखराज अवश्य पहनिए। साथ ही लघु मृत्युंजय और चंद्र गुरु मंगल के जप और राहु शांति अवश्य करवाइए। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे पास हमारे दर्शक राजू जोशी जी की 10 मई उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, रात्रि एक बज के छत्तीस मिनट, अहमदाबाद, गुजरात। सरकारी नौकरी कब लगेगी, हर बार लगते लगते रह जाती है, इनका प्रश्न है। राजू जी, आपकी सरकारी नौकरी लगने के पूरे 100% योग तो बनते हैं, क्योंकि लग्न में स्वराशि का शनि है, जन्म पत्रिका में उच्च का सूर्य है, स्वराशि का चंद्र है, यानी तीन ग्रह प्रबल है, लेकिन शुक्र कमजोर है। इस वजह से आपको अब तक नौकरी मिलने में तकलीफ आ रही है। शुक्र आपके दसवें घर का मालिक है, यानी कर्म का, यानी रोजगार का मालिक है। तो आप भगवान शिव जी पर नित्य मीठा दही अर्पित करना शुरू कीजिए और ओम होम जूम सह, ओम होम जूम सह इसकी चार माला का जाप नित्य करना शुरू कर दीजिए। साथ ही संकल्प लेकर रोजाना एक पाठ विष्णु सहस्त्र नाम का करें तो आपकी बार जो भी आप एग्जाम देंगे उसमें आपको अच्छे परिणाम आने की उम्मीद रहेगी। आपके 2 जनवरी से ही बहुत ही योगकारक दशा शुरू हो चुकी है जो एक साल तक रहेगी, तो उसका पूरा लाभ उठाइए। इस दौरान आपकी नौकरी लग जाएगी। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक अशोक अग्रवाल जी की 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी का इनका जन्म है, रात्रि 9 बजे, सीकर। व्यापार किस चीज़ का करें, इनका प्रश्न है।
देखिए अशोक जी, आपका वृश्चिक लग्न है, धनु राशि है। आपके लग्न नवमांश कुंडली को देखते हुए समझ आ रहा है कि आप कमीशन बेस्ड कोई कार्य या फाइनेंस का काम या इंश्योरेंस का काम करें या फिर महिलाओं के वस्त्रों से संबंधित व्यापार करें। राहु केतु की शांति करवा लें तो बहुत ही शुभ रहेगा आपके लिए, समस्याओं से बाहर आ जाएंगे आप। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।